इस फटी पुरानी टोपी को देखकर मूर्ख मत बने। इस टोपी के नीचे एक शीर्ष व्यापारी का कौशल छुपा है। बर्नार्ड नाम का यह छोटा काला लड़का एक जूता बनाने वाला है, लेकिन ध्यान दे कि वह जानबूझकर बैंक के सामने अपना स्टॉल लगाने का विकल्प चुनता है ताकि उसके सभी ग्राहक अमीर सफ़ेद लोग हो। लोगों के वह जूते चमकाकर कमाए गए थोड़े पैसे की परवाह नहीं करता। वह धीरे धीरे काम करता है ताकि वह उन वित्तीय रहस्यों को सुन सके जिनके बारे में गोरे लोग बात कर रहे हैं। जब वे गोरे चले जाते हैं तो छोटा लड़का इसे एक नोटबुक में लिख देता है। वह वास्तव में मूल्यवान वित्तीय ज्ञान चाहता है, जो उसने बहुत कम उम्र से सुना था। वह जानता है कि उसका सपना सफल Banker बनना है। यह उन्नीस सौ उनतालीस का टेक्सास है, जहाँ अश्वेत लोगों के साथ घोर भेदभाव किया जाता है। उनके पिता दुखी होकर उन्हें बताते हैं कि उनका सपना असंभव है, लेकिन बर्नार्ड की आँखें सभी बाधाओं के खिलाफ दृढ़ संकल्प दिखाती हैं। पंद्रह साल बाद लड़का बड़ा होकर अपनी पत्नी Eunice और बच्चों के साथ लॉस एंजल्स चला जाता है, जहाँ रंग भेदभाव उतना गंभीर नहीं है जितना कि उसके अपने घर में था। इसलिए जब वह यहाँ अपना खुद का व्यवसाय शुरू करने का फैसला करता है तो वो और उसका परिवार एक रिश्तेदार के छोटे से घर में रहना पड़ता है। फिर भी बर्नार्ड अपनी पत्नी से वादा करता है कि वे जल्द ही बाहर निकल जाएँगे। वह एक real estate एजेंट है। एक एजेंट के रूप में शुरू होता है और घरों की तलाश करता है। शहर में हर जगह सावधानीपूर्वक बिक्री के घर के माध्यम से वह पाता है कि लॉस एंजल्स में अश्वेत समुदाय अत्यधिक भीड़भाड़ वाला है, जबकि श्वेत समुदाय के पास अभी भी कई खाली घर हैं। काले लोगों के पास किराए की जरूरतें और वित्तीय ताकत है, लेकिन कोई बाजार नहीं है। वह सामने एक सफ़ेद स्वामित्व वाला अपार्टमेंट देखता है जहां खरपतवार उगे हुए थे, जाहिर तौर पर बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है, फिर भी वह केवल घर के स्थान का लाभ देखता है। जो काले क्षेत्र से सटा हुआ है। वह मालिक के पास जाता है और कहता है कि आपने केवल आधा अपार्टमेंट किराए पर दिया है, तो आप इसे मुझे क्यों नहीं बेच देते? मैं आपको अभी तीस हजार डॉलर दूंगा और जब मैं पूरा कमरा किराए पर लगा दूंगा तो मैं तुम्हें किराए के लिए पाँच हजार डॉलर दूंगा। हालांकि मालिक उसके विचार की सराहना करता है, लेकिन वह जोखिम भरा व्यवसाय नहीं करना चाहता। जाने से पहले बर्नार्ड ने अपनी समझ व्यक्त की। वह अचानक मालिक के कैलेंडर पर नजर डालता है, जिससे पता चलता है कि यह स्थानीय बैंक प्रबंधक द्वारा दिया गया है, इसलिए उसके दिमाग में एक विचार आता है। वह मालिक को अलविदा कहता है और सीधे बैंक जाता है, जहां उसे कैलेंडर भेजने वाले प्रबंधक का पता चलता है। काले लोगों के साथ भेदभाव करने वाले प्रबंधक के सचिव ने उसे प्रबंधक से मिलवाने से मना कर दिया। वह कुछ घंटों के लिए बैंक के दरवाजे पर ही इंतजार करता है और जब प्रबंधक बाहर आता है तो वह उसे तुरंत रोकता है। वह कहता है कि मैं आपके एक वीआईपी ग्राहक को जानता हूं, क्या आप मेरे लिए ऋण स्वीकृत करेंगे? लेकिन बैंक प्रबंधक ने उसे सोचे बिना अस्वीकार कर दिया।
रात में उससे घर के मालिक का फोन आया। मालिक ने पूछा कि क्या आपने ऋण प्राप्त करने के लिए मेरे नाम का उपयोग किया है। उसने मालिक से अप्रत्याशित रूप से माफी मांगी क्योंकि उसके पास और कोई विकल्प नहीं था। मालिक उसे दोष नहीं देता है, लेकिन उसके विश्वास की प्रशंसा करता है। वह तब तक हार नहीं मानता जब तक कि मालिक उसके लिए ऋण की गारंटी देने का फैसला नहीं करता और जब तक कि उसका लक्ष्य पूरा नहीं हो जाता। इसलिए वह अपने जीवन में बैंक से पहला ऋण प्राप्त करता है और संपत्ति खरीदता है। एक बूढ़ी गोरी महिला खरीदारी करके घर आती है। जब वह अपने दरवाजे पर एक काले आदमी को देखती है तो वह तेज आवाज में पूछती है कि तुम क्या कर रहे हो। काला आदमी शांति से जवाब देता है कि मैं अपार्टमेंट की इमारत का नवीनीकरण कर रहा हूँ। बुढ़िया मतलबी आवाज में बोलती है कि सावधानी से काम करना। बर्नार्ड जवाब देता है, चिंता मत करो, यह मेरी इमारत है और मैं निश्चित रूप से इसकी अच्छी देखभाल करूंगा। अवाक बूढ़ी औरत गुस्से में घर चली जाती है और पुलिस जल्द ही बर्नार्ड को यह बताने के लिए आती है कि एक बूढ़ी महिला ने पुलिस को फोन किया है और फिर उससे पूछा कि क्या वह बॉस होने का नाटक कर रहा है। बर्नार्ड फिर उन्हें संपत्ति प्रमाणपत्र की एक कॉपी देता है। उससे पहले ही पता था कि ऐसा कुछ होगा, इसलिए वह पहले से तैयार था। पुलिस को पता चलता है कि घर वास्तव में उसका है, इसलिए वे उस रात बर्नार्ड अपार्टमेंट की इमारत में लौटता है। दरवाजे पर बूढ़ी औरत उसे देखती है और तुरंत उससे बाहर निकलने के लिए कहती है क्योंकि यह नवीकरण का समय नहीं है। बर्नार्ड अभी भी शांति से जवाब देता है, मैं एक मरम्मत कार्यकर्ता नहीं हूँ, अब मैं मालिक हूँ। बुढ़िया चुप हो जाती है और कुछ देर बाद वह गुस्से में बाहर चली जाती है क्योंकि वह उसी इमारत में काले लोगों के साथ नहीं रहना चाहती है। जैसे ही बुढ़िया चली जाती है तो बर्नार्ड अपना घर एक काली महिला को किराए पर देता है। उसे यकीन है कि उसके पास काले किराएदार का बाजार बहुत बड़ा है। पहले से भवन जल्दी भर जाता है और बर्नार्ड पूर्व मालिक से बातचीत के बाद उसका किराया देता है। वह बर्नार्ड की बहुत प्रशंसा करता है और उसके साथ एक व्यवसाय शुरू करने की पेशकश करता है। बर्नार्ड घर चुनता है और आय की गणना करता है और पुराना मालिक लेन देन पर बातचीत करता है और अनुबंध पर हस्ताक्षर करता है। ऐसा करने से गोरे लोगों को पता नहीं चलेगा कि वे काले लोगों के साथ व्यापार कर रहे हैं और वे प्रॉफिट को आपस में बांट लेंगे। बर्नार्ड आसानी से सहमत हैं क्योंकि दोनों के बीच का सहयोग बहुत अच्छे रूप से चलता है और तुरंत ही बहुत पैसा कमाने लगते हैं। बर्नार्ड भी अपने प्यारे परिवार के लिए एक खुशहाल जीवन प्रदान करने के बाद शीघ्र ही एक अपार्टमेंट ब्लॉक से एक हवेली में चला जाता है। यह उसकी बुद्धिमत्ता है, जब कोई उसके साथ भेदभाव करता है तो वह पीछे नहीं हटेगा क्योंकि तब वह अन्य लोगों के खेल में घिर जाएगा। वह अपने नियमों से चलाना चाहता है, आर्थिक और अधिकतम लाभ उसका अंतिम लक्ष्य है। हालांकि जीवन हमेशा सुचारू रूप से नहीं चलता है और चुनौतियां किसी भी समय उत्पन्न हो सकती हैं। पूर्व मालिक जो बर्नार्ड के साथ काम करता है वह बूढ़ा और कमजोर है और कुछ साल बाद अचानक उसकी मृत्यु हो जाती है और इसके बाद उसकी पत्नी कंपनी में हिस्सेदारी मांगने लगती है। यह महिला काले लोगों के साथ गंभीर भेदभाव करती है और बर्नार्ड के साथ सहयोग नहीं करना चाहती है। वह बहुत ही कम कीमत पर बर्नार्ड से शेयर खरीदने की जिद है और अगर वह असहमत होता है तो वह उस पर मुकदमा करेगी।
जब गोरों और अश्वेतों में मुकदमेबाजी होगी तो आपको क्या लगता है कि जज किसका पक्ष लेंगे? बर्नार्ड इतने गलत व्यवहार के लिए तैयार नहीं है, इसलिए उसने अदालत जाने का फैसला किया। लेकिन उसे किसी को ढूंढना पड़ेगा जो पुराने मालिक के साथ उसके सहकारी संबंध को साबित कर सके। इसके लिए वह बैंक प्रबंधक के बारे में सोचता है, लेकिन प्रबंधक ने पहले ही गोरी महिला का सहयोग किया है और बर्नार्ड को फिर से टाल देता है। बेहद निराश बर्नार्ड बैंक में खड़ा होता है और साफ सुथरी बैंक इमारत के चारों ओर देखता है। हर जगह व्यवस्थित रूप से भेदभाव दिखाता है। सिर्फ अपनी त्वचा के रंग के कारण जब वह बैंक में जाता है तो अक्सर उसका तिरस्कार किया जाता है। यह सोचकर बर्नार्ड के दिमाग में धीरे धीरे एक साहसिक योजना उभरती है। एक इमारत में चार बैंक हैं और उनमें से प्रत्येक ने इस काले आदमी के लिए दरवाजे बंद कर दिए हैं। उस पल बर्नार्ड के दिमाग ने एक प्रतिभाशाली विचार उत्पन्न किया और मन में ही सोचा कि मैं इस इमारत को खरीदूंगा और देखूंगा कि आप में से कौन मेरे खिलाफ फिर से भेदभाव करने की हिम्मत करता है। इसलिए बर्नार्ड लॉस एंजल्स में एक और काले real estate डेवलपर को ढूंढता है और उसे अपनी योजना बताता है, जो सोचता है कि वह उसके दिमाग से बाहर है क्योंकि इमारत की जमीन की कीमत बहुत अधिक है और कभी किसी काले व्यक्ति ने डाउनटाउन में जमीन नहीं खरीदी है। लेकिन थोड़ी देर के लिए चर्चा करने के बाद उससे पता चलता है कि बर्नार्ड एक भ्रमित व्यक्ति नहीं है बल्कि एक विचारशील तर्कवादी है। वह इस इमारत को क्यों खरीदना चाहता है? क्योंकि जब तक वह इमारत का मालिक है, अंदर का बैंक उसकी सेवा करेगा, वे उसे ऋण देने से इनकार नहीं करेंगे, वे उसे real estate ट्रेंड्स के बारे में भी बताएंगे ताकि उसका real estate का कारोबार बिना किसी दिक्कत के चल सके। जो इस विचार से चौंक गया है, लेकिन इसके बारे में सोचने के बाद उसे विश्वास है कि यह काम करेगा। हालांकि वह बेहद धनी है, फिर भी वह हर जगह गोरे लोगों के अधीन है। अगर वह सफेद भूमि पर सफेद बैंकरों पर कदम रख सकता है तो वह अधिक पैसा कमाएगा। इसलिए उन्हें इस संबंध में एक एजेंट के रूप में एक गोरे व्यक्ति की आवश्यकता है। बर्नार्ड पहले से ही एक गोर आदमी को जानता है जिसका नाम मैट है, जो मरम्मत के साथ उसकी मदद कर रहा है। यह आदमी एक ईमानदार आदमी है, वह बहुत महत्वाकांक्षी भी है, बस थोड़ा सा अनुभवहीन है। इसलिए बर्नार्ड और जो मैट को व्यापक रूप से प्रशिक्षित करने के लिए उसे गोल्फ, उच्च श्रेणी के शिष्टाचार, गणितीय सोच और real estate सिखाते हैं। मैट उम्मीदों पर खरा उतरता है और गोल्फ खेलते समय जल्दी से गोल्फ में कुशल हो जाता है। मैट एक गोल्फ क्लब में एक युवा और होनहार उद्यमी की तरह real estate वैल्यूएशन की गणना कर सकता है। मैट बैंक बिल्डिंग के मालिक से मिलता है। निश्चित रूप से यह मीटिंग भी जो द्वारा आयोजित की जाती है। बातचीत अच्छी होती है, मैट को बिल्डिंग खरीदने का मौका मिलता है, लेकिन मैट नहीं जानता कि यह कैसे करना है। बातचीत से पहले बर्नार्ड मैट को सभी तैयारी करने में मदद करता है। वह अंधेरे के बाद इमारत में रोशनी की संख्या की गणना करता है और इमारत की रिक्ति दर की गणना करता है और फिर प्राप्त करता है भवन के वार्षिक रेवेन्यू एंड ऑपरेटिंग कॉस्ट का अनुमान लगाता है।
और मैट को मालिक से मिलने से पहले इन नंबरों को याद करने के लिए कहता है। परिणाम से फर्क नहीं पड़ता कि बिग बॉस अपनी संपत्ति के बारे में कैसे अनुमान देता है, मैट हमेशा एक कदम आगे होता है और सटीक संख्या बताता है जो बिग बॉस को झटका देता है। उसके बगल में लेखाकार भी चुप रह जाता है। वे सभी सोचते हैं कि उन्होंने एक गणित प्रतिभा और सीए का सामना किया है। अंत में बर्नार्ड को वह इमारत मिल जाती है जिसकी शुरुआत में 2.4 मिलियन डॉलर से अधिक की कीमत सिर्फ 1.56 मिलियन डॉलर में मिलती है। उसके बाद से जब भी बर्नार्ड इमारत के अंदर या बाहर जाता है तो हर बैंक के अध्यक्ष उससे हाथ मिलाने आते हैं। वह छोटा प्रबंधक जिसने अतीत में उसके लिए मुश्किलें खड़ी की थीं, वह बैंकिंग उद्योग के समर्थन से चौंक गया है। बर्नार्ड और जो के real estate करियर का तेजी से विस्तार होता है, वे लॉस एंजल्स के काले और सफ़ेद अलगाव के सख्त क्षेत्र को तोड़ते हैं। कई वर्षों बाद उन्नीस में उपराष्ट्रपति द्वारा इनाम पाने के तुरंत बाद कई अश्वेत होनहार युवा सफ़ेद पड़ोस में चले जाते हैं। बर्नार्ड अपने परिवार को वापस टेक्सास ले जाते हैं ताकि वो अपने पिता ब्रिटेन से रात के खाने पे मिलने जा सकें। ब्रिटेन ने बर्नार्ड से कहा कि उन्हें उसकी उपलब्धियों पर गर्व है। अगले दिन बर्नार्ड अपने बेटे के साथ शहर घूमने निकलता है। घूमते समय बर्नार्ड उस बैंक के सामने आ जाता है जहां बर्नार्ड ने जूता चमकाने वाले लड़के के रूप में काम किया था। उस समय टेक्सास सबसे अधिक जातिवाद का स्थान था। बर्नार्ड एक युवा लड़के से मिलते हैं जैसे बर्नार्ड जूते चमकाते थे जब वह छोटे थे। बर्नार्ड को आश्चर्य हुआ कि लड़का केवल गोरे लोगों के जूते ही साफ करता है। यह छोटी सी घटना बर्नार्ड को छू जाती है और अपने साथी आदमी के प्रति जिम्मेदारी की भावना जगाती है। वह चुपके से अपना मन बना लेता है कि उसे इस स्थिति को बदलना होगा और अपने गृहनगर में काले समुदाय को बेहतर आवास प्राप्त करने में मदद करनी चाहिए। अगले दिन बर्नार्ड जो से मिलने जाता है और उसे बताता है कि उन्हें टेक्सास में मेनलैंड बैंक खरीदना चाहिए। जो सोचता है कि बर्नार्ड अपने दिमाग से नहीं सोच रहा है, यहाँ तक कि इसके बारे में सोचते हुए भी क्योंकि टेक्सास में नस्लवाद इतना गंभीर है। लेकिन बर्नार्ड अंत में बैंक खरीदने के लिए अच्छे तर्क देता है, जो बर्नार्ड की मदद करने के लिए सहमत हो जाता है। वे मैट को फिर से मिलते हैं और एक बार फिर बैंक से मिलने के लिए उसका उपयोग करते हैं। मालिक रॉबर्ट फ्लोरेंस सीनियर और फ्लोरेंस जूनियर के संदेह के बावजूद सौदे की संख्या पर चर्चा करने के लिए सीनियर ने बैंक को मैट को बेच दिया। और बर्नार्ड African Americans की मदद के काम पर लग जाता है और शहर में अफ्रीकी अमेरिकियों को ऋण दिलाने में मदद करना शुरू कर देता है। ऐसा लगता है कि बर्नार्ड का लक्ष्य अपने साथी पुरुषों को आवास में उचित मौका पाने और यहाँ तक पैसा बनाने के अवसर भी मदद करता है। फ्लोरेंस जूनियर बैंक द्वारा स्वीकृत ऋण की जांच शुरू कर देता है। एक दिन फ्लोरेंस मैट का पीछा करता है और बर्नार्ड के साथ मिलता है और जो उन्हें स्वीकृत ऋणों के बारे में बताता है और उन्हें यूएस ट्रेजरी विभाग से एक पत्र के साथ धमकी देता है। उनका कहना है कि विभाग एक महीने में बैंक के संचालन का निरीक्षण करेगा। उस समय के दौरान दोस्तों ने अपनी अगली चाल पर चर्चा की। मैट एक सुझाव के साथ आता है कि हमें लोन मैन लैंड बैंक में स्थानांतरित करना चाहिए। वे मालन मूर के बैंक की खरीद पर चर्चा करते हैं और बर्नार्ड कहते हैं कि मुख्य समस्या बैंक के संचालन की देखरेख करना है। प्रतिक्रिया में मैट ने सुझाव दिया कि उन्हें नए बैंक को चलाने की अनुमति दी जाए। बर्नार्ड इस विचार के साथ अपनी बेचैनी व्यक्त करता है, लेकिन अंततः वह Eunice को उस पर नज़र रखने को कहता है। अंत मैट को अपना बैंक चलाने के लिए मिलता है जैसे वह चाहता था। अगले दिन मैट एक वकील से मिला और उसके संकेत पर ऋण अनुबंध पर हस्ताक्षर करना शुरू कर दिया। कुछ समय बाद मैट को फ्लोरेंस जूनियर से उन ग्राहकों के बारे में एक कॉल प्राप्त हुई जो सभी अपना लोन वापस लेना चाहते हैं। मामले को बदतर बनाने के लिए एक संघीय बैंक परीक्षक आता है। मैट बर्नार्ड की मदद करने के लिए मार्लिन बैंक आता है, जो खुद को एक सफ़ाई कर्मचारी के रूप में तैयार होकर आता है, ताकि वह मीटिंग के दौरान मैट के पास रह सके। दुर्भाग्य से इससे कोई फर्क नहीं पड़ा क्योंकि परीक्षक को कई ऋणों पर एक गंभीर समस्या का पता चलता है। बर्नार्ड अविश्वास में है कि बेतुका ऋण स्वीकृत हो गया। अंततः उन्हें पता चला कि यह सब फ्लोरेंस जूनियर्स कर रहा था। यह पता चला है कि बैंक चलाते समय मैट प्रोटोकॉल पर ध्यान नहीं देता और एक वकील का इस्तेमाल किया जिसकी फ्लोरेंस ने सिफारिश की थी। इसी कारण फ्लोरेंस समस्याग्रस्त ऋणों में घुसने में सक्षम था। कुछ समय बाद बर्नार्ड एंड जो कहते हैं कि मलिन बैंक से बाहर निकलने का ही एक ऑप्शन है। मैं बैंक को छोड़ना नहीं चाहता था, इसीलिए वो अपने भागीदारों को बताए बिना एक चाल चलता है, जो अगले दिन उसकी चाल के बारे में सीखता है और बर्नार्ड के साथ मैन लैंड बैंक पहुँचता है। वे ऋण के बारे में मैट का सामना करते हैं, जबकि फ्लोरेंस उसके चेहरे पर गर्व की नज़र से तमाशा देखता है। बर्नार्ड मैट को बताता है उनकी खाते प्राप्त करे, लेकिन बहुत देर हो चुकी है। संघीय बैंक के परीक्षक मैन लैंड बैंक के संचालन के लाइसेंस को रद्द करने के लिए पहुँचते हैं। जबकि भवन से बाहर निकलते समय एफबीआई उनको गिरफ्तार कर लेती है। बर्नार्ड और जो अपने पक्ष में खड़े होने की कोशिश करते हैं, लेकिन यह एक व्यर्थ संघर्ष है। कुछ समय बाद बर्नार्ड और जो अपने वकील से मिलते हैं, उन्हें पता चलता है कि उनका मामला देश में कुछ नस्लीय राजनीति के साथ घसीटा गया था। इस बीच मैट ने सेनेटर मैकलेलन के खिलाफ गवाही देने के बारे में बात की अपनी स्वतंत्रता के बदले में। साथ ही मैट उस रात अपने अगले कदम पर विचार करता है और एक फोन कॉल करता है। मैट मैकलेलन के सुझावों का पालन करता है और अगले दिन सीनेट की सुनवाई में अपने भागीदारों के खिलाफ गवाही देता है। उस दिन बाद में बर्नार्ड भी मैकलेलन से मिलता है और उसके प्रस्ताव को सुनता है, जो वह उसे देता है एक इम्यूनिटी सौदा लेने और मैट की गवाही की पुष्टि करने का विकल्प, या बर्नार्ड जो चाहे कह सकता है और अंत में जेल जा सकता है। बर्नार्ड उन शब्दों को कहने का फैसला करता है जो उसके दिल में वर्षों से रखे गए हैं। वह जल्द ही देश में नस्लीय भेदभाव के बारे में बात करता है। सुनवाई के बाद बर्नार्ड और जो दोनों की किस्मत खराब हो गई, दोनों को संघीय जेल की सजा मिली। फ्लोरेंस जूनियर बर्नार्ड और जो की संपत्ति खरीद लेता है। इस बीच Matt Steiner द्वारा भुगतान की गई कीमत के एक छोटे से अंश के लिए मुख्य भूमि बैंक पर कभी भी किसी भी अपराध का आरोप नहीं लगाया गया।
कई वर्षों बाद बर्नार्ड और जो जेल से बाहर निकलते हैं, Eunice को यह अजीब लगता है कि दो व्यक्ति अपना सारा भाग्य खोने के बाद भी खुश दिखते हैं। यह पता चला है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है जो बताता है कि उनके पास बहामास में एक दूसरे के बगल में संपत्ति है। Eunice अविश्वास में है और बर्नार्ड से पूछती है कि यह कैसे हुआ। यह पता चला है कि मैट ने अपनी गवाही से पहले रात को बर्नार्ड को बुलाया था। उसने बर्नार्ड को बताया सेनेटर के सौदे के बारे में और बदले में उनसे माफी मांगी। बर्नार्ड ने सरकार से उनकी संपत्ति जब्त करने से पहले मैट का पक्ष मांगा और उनके पास अभी भी दो हवेली है बहामास में एक दूसरे के बगल में।